अभी इस वीडियो में 225 का square root निकालना सीखेंगे। दोस्तों ऐसे तरीके से समझेंगे कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको कोई भी दूसरा वीडियो देखना ही नहीं पड़ेगा। तो इस वीडियो को पूरा देख लें और अपने दोस्तों को शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। यहाँ पर देखिए हम अपना इसका prime factorization method से सोल्व कर रहे हैं, यानी हम क्या करेंगे, इसको प्राइम नंबर से डिवाइड करके इसको प्राइम नंबर्स के मल्टीप्लाई के रूप में लिख देंगे। तो आपके प्राइम नंबर कौन होते हैं, ये आपके प्राइम नंबर है। इनको याद कैसे रखेंगे, देखिए एक से दस तक चार, उसके बाद ग्यारह से बीस तक चार, अधिकतर में आपका इतने से ही काम हो जाता है। अब यहाँ पे ध्यान से देखो, दो से कौन सी संख्या डिवाइड होती है जिसका यूनिट डिजिट यानी इका, इसका इकाई अंक जीरो दो चार छः आठ, इन पाँच में से कोई हो तो वो दो से डिवाइड। तीन से डिवाइड होने का नियम क्या है, इन सबको आपने जोड़ा, वो यदि तीन से कंप्लीट डिवाइड हो रहा है तो इसका मतलब ये तीन से डिवाइड हो रहा है। ओके, तो तीन से डिवाइड करते हैं तो कितनी बार आता है आपका, सात बार आता है, उसके बाद पाँच बार आता है। कैसे डिवाइड किया, वो डिवाइड करने का आपका सेम ही तरीका रहता है, कोई मैंने एडवांस काम नहीं किया है। तीन से डिवाइड किया सात बार, इक्कीस आ गया, पाँच लिया, ठीक है, और रिमाइंडर जीरो आ गया, मतलब कंप्लीट डिवाइड हुआ है। ओके, इसमें दिक्कत थोड़ी। अब देखिए हम क्या करते हैं, आगे इसको देखते हैं, ये आपका क्या तीन से डिवाइड हो रहा है, तो हाँ स्पष्ट दिखाई दे रहा है। इनका सम करेंगे तो कितना आएगा, बारह, जो कि तीन से डिवाइड है। तो तीन से कितनी बार डिवाइड हुआ ये, देखिए दो बार हुआ, उसके बाद पाँच बार हुआ। अब ये किससे डिवाइड हो रहा है, ये आपका पाँच से डिवाइड हो रहा है, कितनी बार, पाँच बार। पाँच अगेन किससे डिवाइड होगा, पाँच से कितनी बार, एक बार। तो यहाँ पर देखो आपके पास क्या आ गए, इसके प्राइम फैक्टर्स तीन का तीन दो बार आया, देखो तीन मल्टीप्लाई तीन मल्टीप्लाई पाँच मल्टीप्लाई पाँच। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे दो दो के जोड़े बनाने हैं। जोड़े किसके बनते हैं, सेम संख्या का बनता है, जैसे तीन तीन का बना, पाँच पाँच का बना। अब आपका प्रत्येक जोड़े में से उस संख्या को बाहर ले लेना है। तीन के जोड़े से तीन बार आएगा, इस जोड़े से कौन पाँच बार आएगा, इनका मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना आता है, पंद्रह। तो 225 का square root कितना आ गया आपका, पंद्रह आ गया। ओके, वीडियो अच्छा लगा है, समझ आया तो नीचे कमेंट कर दें, ताकि अगले वीडियो में हम फिर मिलेंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर दें, KCLACADEMY Surendra Khilery.